2019 रनवीर आलिया सादी के लिए परफेक्ट साल रनवीर कपूर का जन 28 सितंबर 1982 है सादी के लिए 2019 बेस्ट फेज रहेगा इनका भाग्यांग 3 है जो इस साल सबसे लखे अंकों में है आलिया का जन 15 मार्श 1993 का है यानि कि उनका मुलांग 6 है और यह अंक भी इस साल खास है दोनों की सादी की बात करें तो यह साल सबसे बेश्ट रहेगा अगर वे दोनों एक दूसरों को लेकर सिरियस है तो उन्हें ज़्यादा सूचना नहीं चाहिए 2019 उनके लिए बहुती अच्छा साल होने वाला है प्रवल्स हमावना है कि वे दिसंबर तक सादी कर सकते हैं अगर रनबीर का पूर इस साल सादी करते हैं तो यह साल उनके लिए यादगार तोफा साबित होगा कैरियर की बात करें तो रनबीर की 2018 में आई उनकी फिल्म संजूत 300 करोड में चली गई इस साल भी उनका जादू बरकरार रहने वाला है यह स्राज बैनर की फिल्म समसेरा ओसत से उपर विजनिस करेगी करन जोहर वाली ब्रमास भले ही टिकट खड़की पर ज़्यादा कामयाब नहीं होगी लेकिन बाणबीर के काम की तारिफ खूब होगी केरियर के लिहाद से 2018 से सुरू हुआ उनका अच्छा समय 2020 तक सुरक्षित रहने वाला है आलिया के केरियर के लिहाद से यह साल मिला जुला रहेगा उनकी गल्ली बॉई पसंद की जाएगी इस साल उनकी दूसरी रिलिश फिल्म बमास्र जादा कामयाब नहीं होगी लेकिन उनका काम सराया जाएगा इसी प्रकार और भी रोच्चक जान कहरे के लिए आप हमारे चैनल को लाइक सेर वर सब्सक्राइब करें मारे चैनल में विजट करने के लिए धन्यवाद